हेलो दोस्तों, चैनल पर आपका स्वागत है। आइए देखते हैं कि सूर्यदेव जो सिंह लगन की कुंडली में लग्नेश होते हैं, वे सिंह लगन या लियो ascendant की कुंडली में क्या प्रभाव देंगे और यदि हमारी उनकी दशा mahadasha चल रही है तो हमें क्या रिजल्ट मिलेंगे और हमको क्या उपाय इत्यादि करने चाहिए ताकि इनकी दशा में हम और भी अच्छे रिजल्ट और अच्छे प्रभाव ले सकें। तो मेरी साइड में सिंह लगन की कुंडली है जिसमें नंबर पाँच लग्न में सबसे ऊपर बीचों बीच लिखा होता है। तो यदि आपकी जन्म कुंडली में नंबर पाँच यहाँ पर लिखा है तब आपका लग्न सिंह लगन या लियो ascendant की आपकी कुंडली है। सूर्यदेव इस कुंडली में लग्नेश होते हैं और लग्नेश होकर ये इस कुंडली के लिए एक अति योगकारी ग्रह माने जाते हैं। सूर्यदेव का प्रभाव समझने के लिए हमको सूर्यदेव के बारे में तीन चार चीज़ें याद रखनी है। पहली चीज़, ये सभी प्राणियों की उत्पत्ति का कारक है। सब चीज़ें इनसे पैदा होती है, सबके स्वास्थ्य को ये अच्छा रखते हैं। सूर्यदेव यदि सुबह के समय दिन में ना निकले तो अंधेरे में सबका स्वास्थ्य खराब हो जाएगा। तो सूर्यदेव सबसे पहले इस व्यक्ति को अच्छा स्वास्थ्य देते हैं, इनकी इम्यूनिटी इत्यादि अच्छी रखते हैं। दूसरा, सूर्यदेव पिता के कारक होते हैं, तो पिता का प्रभाव इस व्यक्ति पर बहुत रह सकता है। सूर्यदेव सभी ग्रहों के राजा कहलाते हैं और आज की डेट में राजा तो होते नहीं हैं, तो यानी कि गवर्नमेंट, हमारे बॉसेस, सीनियर सुपरवाइजर्स इत्यादि इन सबको दिखाते हैं, तो व्यक्ति को इन सब लोगों से भी फ़ायदा होता है। अब सूर्यदेव के प्रभाव में चूंकि ये राजा के कारक हैं, तो व्यक्ति का व्यक्तित्व एक राजा की तरह हो सकता है। काफ़ी इम्प्रेसिव पर्सनालिटी होती है, प्रभावशाली होती है, लोग इनकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। अगर सूर्यदेव का इस कुंडली में बहुत अच्छा प्रभाव हुआ तो ये व्यक्ति जहाँ भी भीड़ में जाएंगे ये दूर से पहचाने जाएंगे। ये नॉर्मली बाकी लोगों से लंबे होते हैं, गोरे हो सकते हैं, मगर यदि शनिदेव इत्यादि बाकी ग्रहों का प्रभाव आया तो इनके रंग में कुछ सांवलापन भी आ सकता है। इनका शरीर का स्ट्रक्चर बहुत अच्छा होता है, इनके बोन स्ट्रक्चर इत्यादि काफ़ी अच्छा होता है, हड्डियाँ इनकी मजबूत होती है और जनरली इनका स्वास्थ्य अच्छा रहता है। सिवाय इसके कि सूर्यदेव का यदि प्रभाव बहुत ज़्यादा हुआ तब इनको ब्लड प्रेशर इत्यादि की प्रॉब्लम हो सकती है, बोन्स रिलेटेड और बैकबोन में खास करके इनको प्रॉब्लम हो सकती है। सूर्यदेव के प्रभाव में सूर्यदेव चूंकि राजा है और शेर जंगल का राजा कहलाया जाता है, और शेर को यदि हमने देखा है तो शेर चुपचाप बैठा रहता है और जब वो उठता है, गुस्से में आता है तो बहुत ज़ोर से दहाड़ता है। उसी तरह ये व्यक्ति भी जब गुस्से में आएंगे, कभी-कभी आएंगे, मगर ये उस समय बहुत ज़ोर से ऊंची आवाज़ में दहाड़ेंगे और सब लोग इनसे डर जाते हैं।
राजा सबकी बात सुनते हैं मगर डिसीजन अपनी ही लेते हैं। उसी तरह ये लोग भी किसी भी मीटिंग इत्यादि में जाएंगे, चाहे घर में हो या ऑफिस में, उसमें आप देखेंगे कि ज़्यादातर ये लोग चुपचाप सबकी बात सुनेंगे और सबकी राय सुनेंगे, मगर आखिर में डिसीजन अपनी ही लेंगे। और यहाँ पर इनको केयरफुल रहना चाहिए क्योंकि कई बार हमें दूसरों की सलाह लेने से भी फ़ायदा होता है। और जिस तरह राजा अपनी प्रजा की देखभाल करता है, उसी तरह ये लोग भी अपने आसपास सभी लोगों की देखभाल करेंगे, उनके ऊपर पैसा खर्चेंगे। सूर्यदेव इनका आत्मसम्मान बढ़ा देते हैं, मगर यही सूर्यदेव का प्रभाव अगर बहुत ज़्यादा हुआ या क्रूर ग्रहों की दृष्टि हुई तो ये आत्मसम्मान ईगो में बदल सकता है, बहुत ईगोइस्टिक हो सकते हैं और रैश पर्सनालिटी हो सकती है। और इसको देखने का एक तरीका होता है कि इन व्यक्तियों का आप सर देखिए, इनके जनरली अगर बाल सर के ऊपर सामने से उड़े होंगे तो उसका मतलब है कि इनके ऊपर सूर्यदेव का प्रभाव काफ़ी ताकत से आ रहा है। मगर ये ताकत अच्छी और बुरी दोनों तरह की हो सकती है। यदि सूर्यदेव का प्रभाव अच्छा हुआ तो ऐसे व्यक्तियों को अपने पिता से, बॉसेस से, सीनियर सुपरवाइज़र से इनकी लगाव अच्छा होगा और उनसे इनको हेल्प मिलेगी। मगर यही अगर सूर्यदेव का प्रभाव ज़्यादा ख़राब हुआ तो ये शो ऑफ में पड़ जाएंगे, ये खर्चा करेंगे ताकि लोग इनकी प्रशंसा करें, ये लोगों को पैसा देंगे और जब वो लोग इनकी प्रशंसा करेंगे तो उस चापलूसी से ये लोग खुश होंगे। इनको अच्छी गाड़ियाँ, अच्छे कपड़े खरीदने का और दूसरों को दिखाने का शौक़ होगा। इनके अंदर क्रोध भी बहुत ज़्यादा हो सकता है। सूर्यदेव चूँकि गवर्नमेंट के कारक हैं और गवर्नमेंट की नौकरी लंबी चलती है, तो इनकी नौकरी जनरली लंबी चलने की उम्मीद होती है। सिवाय कुछ प्लेसमेंट में यदि सूर्यदेव छठे भाव में बैठे हों तो हो सकता है शुरुआती दौर में ये व्यक्ति काफ़ी नौकरी इत्यादि बदले। राजा की तरह ये सबसे आगे रहते हैं। किसी भी संस्था में जाएंगे वहाँ पर ये कोई ना कोई अथॉरिटी की पोजीशन इनको मिल जाती है। बचपन में भी ये लोग अपनी क्लास में मॉनिटर हो सकते हैं, स्पोर्ट्स में कैप्टन हो सकते हैं इत्यादि। जहाँ भी ये लोग जाएंगे वो वहाँ पर राजा की तरह, यानी कि अथॉरिटी की पोजीशन, सबसे ऊपर की पोजीशन, मैनेजमेंट की पोजीशन, सुपरवाइज़र की पोजीशन, इन सबको मिल सकती है। सूर्यदेव के प्रभाव में इनको याद रखना है कि एक प्रिकॉशन इनको लेनी है कि सूर्यदेव चूंकि आत्मसम्मान के कारक होते हैं तो इनको बुरे प्रभाव में बहुत ज़्यादा ईगोइस्टिक बना सकते हैं, उस बारे में इनको सतर्क रहना चाहिए।
और जिनकी भी कुंडली में राहु देव यदि यहाँ पर बैठे हैं, उस केस में इन लोगों के जहाँ भी सूर्यदेव प्लेस्ड होंगे वहाँ पर इनको प्रॉब्लम आएगी। और सूर्यदेव ज़्यादातर जगह अच्छी ही रिजल्ट देते हैं, मगर यदि 8 या 12 में हुए तो यहाँ पर ये व्यक्ति का कॉन्फिडेंस भी कम कर सकते हैं और हो सकता है उसको ज़्यादा चुप रहने की आदत पड़ जाए और साथ में क्रोध और ईगो की वजह से इनकी बाकी लोगों के साथ लड़ाई झगड़ा इत्यादि वाद विवाद हो सकता है। सूर्यदेव इस कुंडली के अंदर जब नौवें भाव में बैठे होंगे, जब जहाँ पर नंबर 1 लिखा है, तब ये अपनी उच्च राशि में कहलाएंगे और जब ये तीसरे भाव में बैठे हैं जहाँ नंबर 7 लिखा है, तब ये अपनी नीच राशि में कहलाएंगे। तो सूर्यदेव इस कुंडली के लिए अति योग कारक ग्रह होते हैं, इसलिए सिंह लगन के सभी व्यक्तियों को सूर्यदेव की पूजा, सूर्यदेव को जल चढ़ाना, ओम आदित्याय नमः का उच्चारण करना इत्यादि करने चाहिए। और साथ ही इनको नमक भी कम खाना चाहिए, क्योंकि सूर्यदेव का यदि प्रभाव ज़्यादा होगा तो इनके ब्लड प्रेशर इत्यादि ये ज़्यादा रख सकते हैं। खास करके अगर शनिदेव का प्रभाव सूर्यदेव के ऊपर आ गया तो उसकी एक इंडिकेशन आएगी कि इनके टांगों में, एंकल्स के पास वहाँ पर स्वेलिंग स्टार्ट होगी और उसके बाद उनको ब्लड प्रेशर इत्यादि की बीमारियाँ लग सकती हैं, तो वहाँ इनको केयरफुल रहना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगले वीडियो में हम फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।